कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का मेरे YouTube channel Jareda online classes में। तो बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विषय सामाजिक ज्ञान की वर्कशीट सप्ताह है तेरह, कक्षा चार की हम यहाँ बात कर रहे हैं। पाठ है बच्चों ऋतुएं, शीत ऋतु। बच्चों शीत ऋतु की आज हम बात कर रहे हैं। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे जा, चैनल Jareda online classes को सब्सक्राइब कीजिए। बच्चों हमारे इंग्लिश मीडियम्स की जो वर्कशीट्स हैं वो हमारे चैनल Renuka classes पे अपलोड की जा रही हैं। तो बच्चों आप सभी Renuka classes चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और सभी वीडियोस को देख सकें अच्छे से। तो बच्चों पहला प्रश्न है, भारत में पाई जाने वाली प्रमुख ऋतुओं के नाम बताएं। बच्चों भारत में कौन-कौन सी ऋतुएं होती है? ग्रीष्म ऋतु, ठीक है, शीत ऋतु और वर्षा ऋतु, ये तीन ऋतुएं होती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न दो, भारत में शीत ऋतु किस महीने में शुरू होती है? तो बच्चों भारत में शीत ऋतु नवंबर महीने से शुरू होती है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे भारत में शीत ऋतु यानी कि ठंड वा-, ठंडी वाली जो मौसम होता है, ठीक है, भारत में शीत ऋतु नवंबर महीने में शीत ऋतु शुरू होती है, ठीक है बच्चों। अगला प्रश्न है, तापमान क्या होता है, इसे मापने की क्या इकाई है? तो देखिए बच्चों तापमान क्या होता है और इसे मापने की इकाई कौन सी होती है? तो बच्चों वायु की जो उष्मा अथवा गर्मी के स्तर की माप को उस स्थान का तापमान कहते हैं। और तापमान को मापने के लिए हमारे देश में सेल्सियस इकाई का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ लिखेंगे वायु यानी कि हवा की उष्मा, उष्मा यानी कि गर्मी, उष्मा अथवा सॉरी अथवा गर्मी के स्तर की माप को उस स्थान का तापमान का तापमान कहते हैं, ठीक है। इसे मापने के लिए इसे मापने के लिए सेल्सियस इकाई का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है बच्चों चार। प्रश्न चार हमें क्या कह रहा है? दक्षिण भारत में शीत ऋतु उत्तर भारत से किस प्रकार अलग है? तो देखिए बच्चों, दक्षिण भारत में जो शीत ऋतु होती है वो भारत, उत्तर भारत के किस प्रकार अलग है? तो देखिए बच्चों, दक्षिण भारत में उत्तर भारत जैसी शीत ऋतु नहीं होती क्योंकि वहाँ हल्की ठंड रहती है, जबकि समुद्री तटीय क्षेत्र जैसे मुंबई, गोवा, रामेश्वरम, चेन्नई आदि जगहों पर ठंड ना के बराबर होती है, क्योंकि वहाँ समुद्र होते हैं तो वहाँ पे ठंड नहीं होती। तो हम हमारा उत्तर लिखेंगे दक्षिण भारत में उत्तर भारत जैसी शीत ऋतु शीत ऋतु नहीं होती। दक्षिण भारत में हल्की ठंड होती है, जबकि समुद्र तटीय क्षेत्रों में, जैसे कौन-कौन से समुद्र तटीय क्षेत्र है? गोवा, मुंबई, चेन्नई आदि जगहों पर ठंड ना के बराबर, ना के बराबर होती है। ठीक है बच्चों, चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा पाँच। नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए तथा बताइए इनमें से किस चित्र का संबंध शीत ऋतु से नहीं है। तो देखिए बच्चों, शीत ऋतु ऋतु का संबंध कौन सा चित्र नहीं, ये ये वर्षा ऋतु है, गाजर का हलवा ये हमारा सही है। ठीक है बच्चों, शीत ऋतु में हम ये खाते हैं और गर्म कपड़े भी पहनते हैं। अगला है बच्चों प्रश्न छः, शीत ऋतु में पहने जाने वाले कपड़ों की सूची बनाइए। बच्चों शीत ऋतु में हम कौन-कौन से कपड़े पहनते हैं? तो हम पहनते हैं स्वेटर, दस्ताने, जर्सी, लोई, ऊनी मोजे, coat, cardigan, shawl, scarf आदि। ये सभी कपड़े बच्चों हम सर्दियों में शीत ऋतु में पहनते हैं। अगला देखिए बच्चों, जीवन कौशल मानचित्र का प्रयोग कैसे करें। नक्शा मानचित्र एक प्रकार का चित्र है जिसमें किसी स्थान, क्षेत्र, नगर या देश की विशेषताओं को दिखाया जाता है। ठीक है बच्चों, तो मानचित्र या नक्शा एक प्रकार का चित्र है जिसमें बच्चों अनेक प्रकार के स्थान, क्षेत्र, नगर, देश की विशेषताओं को दिखाया जाता है। प्रश्न पूछा गया है, अपने घर से विद्यालय तक जाने का नक्शा बताइए जिसमें मुख्य स्थानों के नाम भी लिखिए। तो देखिए बच्चों, आप सभी को एक नक्शा बनाना है, आप अपने घर से विद्यालय कैसे जाते हैं और आपको मुख्य स्थानों के नाम बताने हैं। तो बच्चों मुख्य स्थान कौन-कौन से आते हैं जब आप घर से विद्यालय जाते हैं? तो जैसे पार्क आता है बीच में, ठीक है, पोस्ट ऑफिस आता है, पोस्ट ऑफिस का आप यहाँ नाम लिखेंगे। पार्क, दमकल केंद्र आता है, दमकल केंद्र, स्विमिंग पूल, स्विमिंग पूल, मंदिर। इस तरह से बच्चों आप सभी यहाँ पे लिखेंगे। और आप सभी को बच्चों क्या करना है, तो बच्चों इनकी सहायता से आप सभी को क्या करना है, एक मैप मैप बनाना है, नक्शा बनाना है कि घर से विद्यालय आप किस तरह से जाते हैं। अगला है संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। हमारे सभी सपने सच हो सकते हैं अगर हम उन्हें पूरा करने का साहस रखते हैं। वॉल्ट डिज्नी। बच्चों वॉल्ट डिज्नी ने बोला है कि हम हमारे सारे सपनों को सच कर सकते हैं अगर हमें उनमें पूरा करने का साहस होता है तो। खेल ताली थप्पा, बच्चों को एक से लेकर बीस तक गिनती बोलनी है, पाँच और पंद्रह पर ताली बजाना है और दस और बीस पर थप्पा करना है। खाना पीना, दलिया, लस्सी। गतिविधि, एक प्राथमिक उपचार पेटी का निर्माण करें और उसमें आवश्यक दवाइयाँ रखें। निम्नलिखित दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन, अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें, खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप सभी मेरे चैनल वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और साथ ही साथ बच्चों आप सभी मेरे channel Jareda online classes and Renuka classes को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी का बच्चों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।